आंज्रुप्रदेश के गुंटूर में जिन्ना टावर को लेकर विवात थमने का नाम नहीं ले रहा है। जिस टावर के नाम को लेकर पहले से विवात जारी है, अब उसे तिरंगे के रंग में रंग दिया गया है। और अब यहां पर भजा रोहन करने की तयारी है। यह एलान गुंटूर इस्ट के विधायक मुहम्मद मुस्तिफा नहीं किया है। मुहम्मद मुस्तिफा वायसर कॉंग्रस पार्टी के विधायक है। देरसल लंबे समय से जिन्ना टावर को लेकर विवात चल रहा था। बीजेपी ने मांग की थी कि इस टावर का नाम पूर राश्टपती एपीज अब्दुल कलाम के नाम पर पोना चाहिए। आंदर प्रदेश के गुंटुर शहर में जिन्ना के नाम से एक टावर है। उस टावर को वहां के मुंसिपल कॉर्परेशन ने भारत देश का जो कलर होता है। उस रंग से उस टावर को रंग दिया। मैं मुंसिपल कॉर्परेशन एवं आंधर प्रदेश के मुख्य मंत्री को रुधे से दन्यवाद पकड़ करता हूं लेकिन मैं आंधर प्रदेश के मुख्य मंत्री से यह नहीं विदन करना चाहता हूं जिस जिन्ना ने भारतियों का कतल किया जिस जिन्ना ने भारत के दो दुकड़े करने में उस विक्ति का बहुत बड़ा रोल है उस जिन्ना का नाम हमारे भारत देश में हमारे आंधर प्रदेश में लेकिन इस मांग के बीच गुंटूर इस्ट के विधायक मुहम्मद मुस्तफा ने इस पूरे टावर का रंग ही बदलवा दिया है और बीजेपी को आइना दिखाने के लिए बजा रोहन करने की तयारी कर ली है विधायक मुहम्मद मुस्तफा ने बीजेपी पर निशाना साथते हुए कहा कि बीजिपी को गरीबों के बारे में सोचना चाहिए लोगों की कैसे मदद की जाए इसकर जोर देना चाहिए बिना वज़ा साम्प्रदायक दंगे भड़काने की कोई जरूरत नहीं है मुहम्मद मुस्तफा की माने तो कई संगठनों ने उनसे अनुरोद किया था कि जिन्ना टावर का रंग तिरंगे के रंग में कर दिया जाए सभी की दलीर थी कि कई मुसल्मानों ने भी देश के आजादी में बड़ा योगदान दिया है उन्होंने पाकिस्तान न जाकर हिंदुस्तान में रहने का फैसला किया था ऐसे में अब यहाँ पर तिरंगा फैराने का पैसला हुआ है इससे पहले 26 जन्वरी को भी जिन्ना टावर पर खोब बवाल काटा गया था तब कुछ लोगों ने वहाँ पर जबरन तिरंगा लहराने की कोशिश की थी उस वक्त पुलीस ने आक्शन लेते हुए कुछ लोगों को हिरासत में भी ले लिया था लेकिन अब गुंठो रीस्ट के विधायक मुहम्मद मुस्तिफा ने बीजेपी के एजेंडे को खत्म करने के लिए जिन्ना टावर को तिरंगे के रंग में रंग दिया है और वहाँ पर जणडा फहराने की बात हो रही है न्यूस तक विरो झाल झाल